Nifty के इस अपडेट वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्या मार्केट की bottom बन गई है या अभी भी bottom बननी बाकी है। तेरह फरवरी को हमने ये वाला चार्ट पोस्ट किया था, उसके अकॉर्डिंग हम लोग एक फ्लैट करेक्शन कर रहे थे, बल्कि उससे पहले भी हम बता चुके थे कि हम एक फ्लैट करेक्शन में ही थे, जिसका ए पार्ट यहाँ पे कंप्लीट हो गया था, बी पार्ट यहाँ पे कंप्लीट हो गया था और सी के अंदर हमने एज्यूम किया था कि पाँच वेव्स बनेंगी, जिसका प्रोजेक्शन हमने ये रखा था कि 16,200 से 16,000 के बीच में कहीं जा सकता है और उसी हिसाब से हमने पाँच वेव्स भी इसमें बना दिए थे। उस टाइम पे मार्केट वेव टू के आसपास घूम रही थी। उसके जस्ट एक हफ्ते बाद 20 फरवरी का हमने एक और चार्ट यहाँ पे निकाला हुआ था, ये भी हमने उसी समय बता दिया था कि जब वेव टू के बाद थ्री बनेगी तो वो उसका जो प्रोजेक्टेड एरिया होगा वो यहाँ कहीं के आसपास हो सकता है और उसके बाद एक छोटा बाउंस लेगा और उसके बाद फिर मार्केट और तेज़ी से नीचे आ सकता है। और पिछले वीडियो में ये साफ-साफ हमने डिस्कस किया था कि इसका जो क्रिटिकल और फाइनल सपोर्ट है वो ये वाला है, यानी कि अगर फिफ्थ वेव यहाँ पे अगर नहीं बन पाती है या किसी कारण की वजह से ज़्यादा बुरी न्यूज़ कोई आ जाती है तो ये वाली जो वेव है वो एक्सटेंड होके इस रेंज में कहीं आ सकती है और उसके बाद यहाँ से हमें एक शार्प रिवर्सल देखने को मिल सकता है। और उस वीडियो में मैंने साफ-साफ ये भी बताया था आपको कि जब भी ये वापस आएगा तो ये जो फिफ्थ वाली जो भी वेव होगी उससे तेज़ी से ये ऊपर निकल के आ जाएगा, तभी उसको एक इम्पल्स माना जाएगा और हम ये मान लेंगे कि ये जो bottom वाला एरिया है वहाँ पे सही में एक bottom बन गया है। तो अब देखते हैं कि आज के सिनेरियो में हमें कैसे देखने को मिल रहा है। तेरह मार्च के चार्ट में भी सेम हमें यही देखने को मिल रहा है, जैसा जैसा हमने पहले से एज्यूम किया था मार्केट लगभग वैसे ही काम करती गई आगे। तो उसमें पहली वेव के बाद जब दूसरी वेव बनी उसके बाद तीसरी वेव का bottom वहीं लगा जहां पे हमने एज्यूम करके रखा हुआ था, यानी ये वाला जो एरिया था वहां पे ये बनना चाहिए था और लगभग वहीं पे बना। उसके बाद हमने एक बाउंस देखा, उसके बाद फिफ्थ वेव हम एज्यूम कर रहे थे कि यहाँ सोलह हज़ार की रेंज के कहीं आसपास ख़त्म हो जाएगा, पर ऐसा ना होकर के ये जो फाइनल और जो क्रिटिकल सपोर्ट है वहाँ तक मार्केट गई और उसी रेंज में ही यहाँ पे हम देखेंगे तो यहाँ पे हमें एक डोजी कैंडल पहले इस तरह की दिखाई दे रही है और उसके बाद एक बड़ी एक एनगल्फिंग कैंडल है उसके बाद, यानी कि ये हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि जब भी एक एनगल्फिंग कैंडल बनती है तो वहाँ से एक रिवर्सल सेटअप बनता है। तो जो आगे वाली कैंडल है उसने पीछे वाली कैंडल को पूरी तरह से ढक दिया है। तो यहाँ पे इस चीज़ की तो कंफर्मेशन आ चुकी है कि यहाँ पे एक bottom बन गया है, पर ये वाला जो bottom है फिर बाद में कभी कट सकता है क्या, ये चीज़ कैसे पता करेंगे? तो उसके लिए हम जो लास्ट फिफ्थ वेव थी उसको एनालाइज करके देखेंगे। फोर्थ वेव यहाँ पे बनी थी जैसा कि आप देख रहे हैं। उसके बाद ये वाला जो तीन स्टेप वाला जो मूव था, यानी ये पहली कैंडल, ये दूसरी कैंडल और ये तीसरी कैंडल, इन तीनों को वापस रिट्रेस होने में सिर्फ तीन ही कैंडल का समय लगा है। यानी कि पहली कैंडल तो एनगल्फिंग बन गई और दूसरी कैंडल एक बड़ी ग्रीन कैंडल बनी थी और तीसरी कैंडल भी लगभग वहां तक पहुंच चुकी है जहां तक हम सोच रहे थे। और हमने ये पहले से ही मार्क करके रखा हुआ था कि ये कंफर्मेशन लेवल होगा। यदि ये एक दिन और डिले कर देता और इससे स्लो अगर इसकी रिकवरी होती तो फिर यहाँ पे हम ये कह सकते थे कि एनगल्फिंग पैटर्न बनने के बाद भी इसका bottom नहीं बना है और ये फिर बाद में घूम के फिर से नीचे आ जाता। पर अभी के केस में ऐसा नहीं है। अभी हमें एक दो दिन की रिट्रेसमेंट देखने को मिल सकती है जिसमें प्राइस जो है वापस घूम के सोलह हज़ार दो सौ पचास के आसपास तक कहीं जा सकता है, जहाँ पे वेव टू कंप्लीट होगी। उसके बाद एक तेज बड़ी वेव बनने की संभावना है जिसमें हम सत्रह हज़ार पाँच सौ और फाइनली अट्ठारह हज़ार के लेवल तक हम जा सकते हैं। और इस दौरान कई सारे stocks में भी bottom बन चुकी है और वो भी अब ऊपर जाने के लिए तैयार बैठे हैं। तो वो कौन से stocks हैं जिसमें सिर्फ बाउंस नहीं बल्कि एक नया ट्रेंड शुरू हो रहा है और वो क्या मल्टी बैगर बनने की संभावना रखते हैं, इस चीज़ की जानकारी के लिए आप चाहे तो हमारा प्रीमियम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। वैसे उनमें से कुछ जो सेलेक्टेड stocks होते हैं उसको हम अपने free telegram channel पे भी पोस्ट कर देते हैं एजुकेशनल पर्पज़ के लिए, तो आप उसको भी एक बार विजिट कर सकते हैं। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो कुल मिला के कहानी ये है कि ये जो नीचे bottom बनी थी ये एक ऐसी bottom है जो अभी नहीं कटने वाली है और मेरा तो मानना है कि शायद ये कभी भी नहीं कटेगी, पर आगे आने वाले समय में थोड़ा हमें वक्त दे के देखना पड़ेगा कि कंफर्मेशन लेवल के ऊपर जा पाता है कि नहीं, और इस चीज़ के 90% से ज़्यादा चांसेस हैं कि ये ऊपर ही निकल जाएगा। और अब ऐसे कोई भी सिम्टम इसमें नहीं दिख रहे हैं जिसमें प्राइस अभी हमें नीचे आता हुआ दिख रहा हो। तो अब घबराने वाली बात नहीं है। जो कंप्लीट जो अक्टूबर से करेक्शन वाला फेज चल रहा था उस पूरे फेज का अंत यहाँ कहीं हो चुका है। तो अब ऐसे केस में यदि कोई शॉर्ट वगैरह करते हैं तो उससे आपको बच के रहना चाहिए और जो लॉन्ग पोजीशंस है उसके अंदर मौके ढूंढने चाहिए यदि आप एक स्विंग ट्रेडर हैं तो। इसके अलावा आपका जो ओवरऑल माइंडसेट है वो अब लॉन्ग साइड की तरफ ही रहना चाहिए, क्योंकि ओवरऑल हम एक बहुत बड़ी बुल मार्केट में ही अभी भी चल रहे हैं। तो आगे आने वाले कुछ दिनों में इसको दोबारा रिव्यू करके देखेंगे कि जैसा अभी हम सोच रहे हैं कि एक नेक्स्ट इंपल्स जो मैंने ब्लू लाइन से इंडिकेट किया है उस तरीके से मार्केट ऊपर जा रही है कि नहीं। यदि ऐसी ही दिखती है तो हमें इसमें अब वेट नहीं करना है, हम इसमें थोड़ा-थोड़ा काम शुरू कर सकते हैं। जिन stocks में ऐसे ही नीचे एनगल्फिंग टाइप के पैटर्न बने हैं आप उसके bottom का कोई स्टॉप लॉस मान करके उसके अंदर पोजीशन बनाना शुरू कर सकते हैं और धीरे-धीरे एक्यूमुलेशन भी स्टार्ट कर सकते हैं। और इसमें से जो सबसे पहला हमें सेक्टर मिला है वो मेटल सेक्टर है, जिसके अंदर बहुत बढ़िया सेटअप बना हुआ है और उसके अंदर नई इंपल्स भी शुरू हो चुकी है, तो आप उस पर भी ध्यान दे सकते हैं। शुगर थीम भी पहले से ही चल रही थी, तो अभी के लिए जो ट्रेंडिंग दो सेक्टर्स है, एक तो आपका मेटल हो गया और दूसरा हो गया आपका शुगर सेक्टर। इसके अंदर आप अपनी रिसर्च कर लीजिए कि आपको कौन-कौन से stocks इसमें से चुनने हैं। फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक को चुनिए और उस पर टिक के बैठिए, तो आप देखेंगे कि कुछ महीनों में आपका पैसा बहुत ज़्यादा बढ़ता हुआ आपको दिख सकता है। यहाँ पे हमारी किसी भी तरह की कोई भी रिकमेंडेशन नहीं रहती है, ये सारी की सारी एनालिसिस एक एजुकेशनल पर्पज से ही हम आपको बता रहे हैं। तो इसलिए कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह ले लीजिएगा। अगर आपको हमारे एफर्ट्स पसंद आ रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। और अगर आपने अभी तक हमारे free telegram channel को ज्वाइन नहीं किया है तो उसको भी ज्वाइन कर लीजिए। उसके अंदर हम Nifty की अपडेट्स भी रोजाना देते रहते हैं और Important News Flow और भी कुछ अगर इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं तो हम उसके अंदर शेयर कर देते हैं। Thank you and have a nice day.